मैं मिराजखान और आप देख रहे हैं मैं मीडिया इस वक्ता मौझूद हैं अरडिया के बस इस्टे निस्तित नहर छटगाट पर छटका चौता दिन है उक्तेवे सुरी को अर्ग दिया जा रहा है हमारी साथ बात करने के लिए मौझूद है यहां पर अरडिया के सांसत मैं भी आया हूँ बड़ा ही आनंद लगा और भगवान सुर्ज का अराधना किया और यह जो घाट है यह सुन्दर बने जैसे कुछ पाट में उधर घाट का पत्थर से बना हुआ है सिमेंट से हम चाहेंगे कि आने वाला दिन में यह घाट पूरे आस्ते आस्ते जो है नहर हो और यह काम हम सब मिलके करने वाले हैं अब यहां बनना चाहिए जैसे उस तरफ एक सड़क है इस तरफ नहीं है दोनों तरफ सड़क हो और यहां पे घाटों का जो है सीडियां बन जाए तो मुझे लगता है कि छट वर्तियों के लिए आसान होगा तो आने वाला दिन में मैं इसको करूंगा यह काम में करने वाला हूं और आस्ते आस्ते मैं इसको गोड़ी चौक से लेखे इस्टेशन चौक तक इसको बनवाने का योजना बना रहा हूं धिरे धिरे होगा और यह बड़ा पर्व है महा पर्व है और यह पर्व सभी करते हैं और इतना उत्सास से करते हैं इतना लोगों को आस्था है कि मुझे लगता है कि जो मंद से मांगता है उसका मनत भी छट मैया पुरा करती है इसलिए आज के दिन फिर से छट मैया से प्रार्थना है यहें छट मैया सबको सुक्षमृदी सांती और सभी को छट मैया स्वस्त रखे यही हमारा शुब कामना है कि अभी आपने बोट पर भी बोटिंग किया है और लोगों से बात करने कोजिश कि लोगों का किस तरह विदावन मिला बहुत बढ़ियां लगा बोट में चल करके बड़ा आनंद लिये और घुमने में भी अच्छा लगा और लोगों से भी मुलाकात हो गई तो औ पर भी कई बोट यहां होना चाहिए पानी कम होने के कारण बोट पुरा नहीं चला लेकिन जितना भी चला मजा आया तो यह थे हमारे साथ अरडिया सांसत परदिवकौार सिंग इन्यों ने साफ्तवर पर कहा है कि छट घाट का संद्री करन होना चाहिए और जो छट घाट क मैं मीडिया के लिए मैं मिराज कान